अंतराफसलीकरण क्या है? intercropping जिसे कहते हैं, क्या होती है intercropping? अंतराफसलीकरण में क्या होता है कि ये दो या दो से अधिक फसलें एक साथ एक ही खेत में अलग अलग क्यारियों या पंक्तियों में उगाते हैं, तो उसे हम कहते हैं अंतराफसलीकरण। मतलब एक क्यारी में, मतलब खेत तो एक ही रहेगा, पर एक क्यारी में एक फसल, फिर उसके बगल वाली क्यारी में दूसरी फसल, और ज़रूरत हुई तो उसकी बगल वाली क्यारी में तीसरी फसल, फिर चौथी क्यारी में वही पहली फसल आ जाएगी। तो इस तरीके से ये अंतराफसलीकरण होता है। तो इसमें क्या होता है कि कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फसल और उसके एकांतर क्रम में स्थित दूसरी पंक्ति में दूसरी फसल उगाते हैं। तो ऐसा दो फसलों में भी कर सकते हैं, दो फसलों के लिए और तीन फसलों के लिए भी कर सकते हैं। जैसे सोयाबीन के पास मक्का, फिर सोयाबीन, फिर मक्का, बाजरा लोबिया, फिर बाजरा, फिर लोबिया, या फिर यहाँ आपको जो दिखाई दे रहा है कि मिर्ची, सोयाबीन और तिल एक खेत में अलग अलग पंक्तियों में हम कर सकते हैं। तो ये ये आपका, इसको बोलते हैं अंतराफसलीकरण। अब ये सा दो फसलों में भी देखा आपने, यहाँ ये तीन फसलों का मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि ये आ, तिल, मिर्ची और सोयाबीन का है। तो ऐसे में और एग्जाम्पल भी आपको बताऊंगा। ये दो के लिए आप सोयाबीन मक्का ले लीजिए, बाजरा लोबिया ले लीजिए, या इनमें से कोई दो ले लीजिए। तो अब क्या है कि अंतराफसलीकरण में कौन सी फसलें ली जाती है, तो सामान्य रूप से हमें देखना होगा कि अंतराफसलीकरण को में वो फसलें ली जाती है जिनमें पोषक तत्वों की जो ज़रूरतें होती हैं वो अलग अलग होती हैं। फिर लाभ के लिए तो हम इसको करते ही हैं, है ना। तो जिनकी पोषक तत्वों की ज़रूरतें अलग अलग होती है, ऐसी फसलें लेते हैं तो कई तरह के लाभ हमको उसके साथ साथ मिलते चले जाते हैं। जैसे लाभ में देखें अगर अपन, तो सबसे पहले मृदा के जो पोषक होंगे उनका अधिकतम उपयोग होगा। कारण क्या है कि सबकी सबकी पोषक तत्वों की जो डिमांड होगी फसल की वो अलग अलग होगी, तो फिर मृदा के पोषकों का क्या होगा, अधिकतम उपयोग होगा। फिर साथ में इनमें अलग अलग रोग भी लगते हैं, तो क्या होगा कि एक अगर मान लीजिए एक प्रकार की फसल के सभी पौधे हैं तो वो एक क्यारी में है, उसके बाद फिर वो तीसरी या दूसरी क्यारी में है, तो फिर वो क्या होगा कि उस रोग को उसी प्रकार की फसल के जो अगले पौधे हैं उनमें जा उनमें जाने से क्या होगा, रोका जा सकेगा। तो पेस्ट और डिसीजेस को एक फसल से दूसरी फसल, एक ही प्रकार की फसल के सभी पौधों में जाने से रोका जा सकता है। फिर क्या होगा, आप यहाँ देख रहे हैं दो फसल या तीन फसल आप ले सकते हैं एक साथ, तो दो या तीन फसलों का अच्छा उत्पादन होगा। उससे क्या होगा कि किसान को आर्थिक लाभ भी होगा। और एक समय में क्या होता है, कई बार कुछ फसलों के दाम कम होते हैं, कुछ के ज़्यादा होते हैं, तो उससे भी उसको फ़ायदा मिल सकता है। और साथ में खरपतवार और आदि जो बातें हैं उन पर भी नियंत्रण संभव हो सकेगा। तो ये हमारा अंतरफसलीकरण है और ये अंतरफसलीकरण के लाभ है जिसमें दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ एक खेत में अलग अलग क्यारियों या पंक्तियों में उगाते हैं। कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फसल ले लेते हैं और कुछ पंक्तियों में दूसरी प्रकार की फसल ले लेते हैं। और इस अंतराफसलीकरण से क्या होता है कि जो मृदा है उसको पोषक तत्वों की पर्याप्त आपूर्ति होती है और आर्थिक लाभ भी होता है। धन्यवाद।